Hello everyone, I am Gagan Ladha, Director and Founder of Ascent Gate Academy, India's Pioneer Institute for Providing E-Learning Classes for Gate Mechanical. So students, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो रिलीज किया था, IPAED के बारे में, Industrial Proficiency Aptitude Test for Engineers, जो की CII कंड़क करा रही है. And in that video, I strongly recommended that you all must fill that form और आपको ये exam attempt करनी चाहिए. इसके बाद कुछ comments उसमें आए, काफी सारे लोगों की queries थी, तो मैंने सोचा कि आज इस वीडियो के थूँ क्यों ना उस query को resolve किया जाए. बहुत से students ये पूछ रहे हैं कि सर ये इसकी credibility क्या है, कि ये exam कहीं fake तो नहीं है, और उसके जो reasons वो लोगों बता रहे हैं, वो भी genuine है. एक तो सबसे पहली चीज तो website में कहीं पर भी जो CII claim कर रही है, that 9000 institutions are associated with us, तो वो 9000 institutions का नाम नहीं दिया हुआ है, कितनी क्या vacancy है, कौन से institutions में कितनी vacancy है, ये सारी चीज़े कुछ भी information अलग से website में इस exam के बारे में नहीं दिये, कि इसमें फिर आगे चलके कहां कहां प companies के बारे में या फिर उनकी number of post कितनी release हो रही है, इसके बारे में जानकारी नहीं है, so you must understand distinct students कि ये exam आखिर कराने का CII का मकसद कै, CII चाहती है, एक common exam रहे, जिसके थूँ सारे जितने भी institutions उनसे जुड़े वे हैं, उनकी recruitment process आसान हो सके, और एक अच्छे engineers वो निकाल के ल हैं, कि जो लोग exams निकाल रहे हैं, हो सकता है, उनको कुछ skill development की training अलग से वो लोग उससी इसको provide करें, तो सवाल उठता है, why CII is not so clear about this particular thing, कि कितने institutions इसमें से recruit करेंगे, और कितने post उसमें निकलेगी, तो you must understand distinct students कि ये इस बारे में जानकारी अभी CII को भी नहीं है, 9,100 जो organizations है, जो CII claim करता है, उनसे जुड़े हुए हैं, all over India में फैले हुए हैं, but ये चीज़ बोलना गलत है, कि ये particular exam is the gateway to the 9,000 companies, 9,000 companies जो है, वो इससे recruit करेंगे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ये private institutions है, इनकी जैसे-जैसे recruitment निकलती है, वैसे-वैसे हो सकता है, ये लोग फिर C genius की ज़रूरत है, तो फिर CII आपके जो IPAT के score है, वो उनको प्रोवाइट करेंगे, और उस basis में वे लोग interview लेंगे, तो आज की date में कोई private institutions का, ये कोई PSUs नहीं है, जिनके पहले से post पूरे defined रहेंगे, पहले से साल बार के पूरी planning रहेगी, कि ये ये सारे post है, और इनमें को recruit करेंगे, और ये भी ज़रूरी नहीं है, see you must be very clear about this particular thing, ये exam के बारे में बहुत clear हो जाईए, और फिर ये आप decide करिए कि आपको देना है की नहीं देना है, जैसा कि मैंने बताया, ये भी ज़रूरी नहीं कि पूरे 9000 institutions को या organizations को engineers की जरूरत पड़े, ऐसा जरूरी नहीं तो fake तो मैं नहीं समझता ये exam हो सकती है, क्योंकि conducting body जो है, वो CII है, वो एक genuine body है, Confederation of Indian Industries ये काफी सालों से काम कर रही है और in fact बहुत अच्छा काम कर रही है ये, तो इसलिए fake तो ये exam होगी नहीं, आप इस चीस पर question लगा सकते हैं कि कि कितने recruitment आएंगे, कौन-कौन सी companies लेगी, ये information अभी in fact CII के पास भी नहीं है, जो आपको दे सके, but yes, I still suggest कि ये exam आपको देनी चाहिए, क्योंकि private institutions जितने भी इससे जुड़े वे हैं, CII का एक अपना impact है, तो वो obviously इस exam को success कराने के लिए पहले साल में पूरी तरह से भेड़ेगी और पूरी तरह से अपने जो institutions और organizations हैं, जो उनसे जुड़े वे हैं, उनको motivate करेगी that you must recruit from this particular database, जो उनके पास exam लेने के बाद जो database मिला है, उससे वो लोग recruit करेंगे, और हो सकता है आने वाले समय में, अभी तो ऐसा कुछ भी website में भली mention नहीं है, but ये definitely जिस direction में ये लोग जा रहे हैं, आने वाले स करें, तो पहले साल है, no doubt कई सारी चीज़े CIA को भी clear नहीं है, तो ये एक आप बोल सकते हैं, एक disadvantage है, पहले साल में इस form को भरने का, क्योंकि fees भी 1500 रुपीज है, but पहले साल में भरने का advantage भी यही है, कि बहुत जादा लोग अभी इस exam के बारे में नहीं जानते हैं, और बह इसलिए कुछ सालों से आप देखेंगे gate के थुरू जितने PSEU's recruit कर रहे थे, अब वो धीरे-धीरे कम होते जा रहे हैं, और आने वाला समय इंफेक्ट और टफ होने वाला है, तो no doubt, no doubt आपको private institutions की तरफ जाना ही होगा, आप उनको पुरी तरह से ignore नहीं कर सकते हैं, अगर की date में ये best option है, the reason being मैंने उस video में भी कहा था कि अभी तक आपको हर एक private organization में job करने के लिए हर जगा आपको apply करना पड़ता था, okay, अब हर जगा एक जगा आप apply कर रहे हैं, वहाँ पर जाने का खर्चा, वहाँ रहने का खर्चा, वहाँ फिर interview देने का खर्चा, ये सारे आपके अगर आप देखें, तो आपके कहीं जादा रहते हैं इस 1500 रुपीज से, so 1500 रुपीज डेफिनेटली, no doubt हमको exam fees के नाम से भले ही जादा लग रहा है, but मैं समझता हूँ, it would be worth, क्योंकि जितने भी private organizations है, वो आपको इस, जितने भी तो नहीं बोलना चाहिए, but CII के जितने जुड़े हैं, जिनमें आने वाले समय में recruitment निकलने वाली है, या निकल चुकी होगी, वे सारे आपको directly call करेंगे इस particular exam के थूँ, और इसके बाद फिर आपके chances क्योंकि सिफ selected लोग की आएंगे, अब जितना पुरा अभी तक जो आप interview के लिए जाते थे, पुरा ज मेरी recommendation चाहें, तो I still recommend कि definitely आपको ये form भरना चाहिए, क्योंकि देखो आज की date में बहुत जादा हमारे पास options नहीं है, okay, gate no doubt एक best option है, आज की date में, आज भी gate exam की एहमियत कहीं जादा है, बहुत जादा है, but still अगर हम सिफ एक exam पे dependent रहेंगे, तो हो सकता है कि हम आगे हो रही है, और in fact हम भरते ही है, individual PSU's के form बहुत सारे हम भरते ही है, तो एक और form भरने में मैं नहीं समझता कि कोई और हमको problem होनी चीए, and मुझे ऐसा लगता है definitely कि इसका एक अच्छा result आपको मिलेगा, बाकि entirely the decision is all yours, ये आपको अपने विवेक से, अपने intellect से decide करना है, whether you must build that form or not, I would recommend yes, you must build that form, okay, so और भी कुछ अगर आपके query है, इस exam से related, तो आपके comment box में comment कर सकते है, I would try to answer that too, okay, all the best, thank you so much. झाल